दोस्तों, इंग्लिश में एक बहुत फेमस कोट है, कहते हैं history does not repeat itself but it rhymes. इसका मतलब ये है कि हिस्ट्री अपने आप को केवल दोहराता ही नहीं, बल्कि जितनी बार ये अपने आप को दोहराता है उतनी बार इसके परिणाम और भी ज़्यादा भयानक हो जाते हैं। और अभी जो कुछ भी हम इसराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट में देख रहे हैं वो इसी कोट को सच साबित करते हैं। इसराइल में जो कुछ भी लास्ट दो दिनों में हुआ वो अनप्रेसिडेंटेड है। इसके भयानक मंजर और इसके खतरनाक मिलिट्री एस्केलेशंस शायद ही हमें हाल ही के समय में मिडिल ईस्ट में देखा होगा। हमास ने 30 मिनट के अंदर इसराइल में 3000 से भी ज़्यादा मिसाइल्स दागे और ग्राउंड रिसॉल्ट्स में 50 से ज़्यादा इसराइलियों को मौत के घाट उतार दिया। उधर बदले में इसराइल ने गाजा पर एयर स्ट्राइक किया और 200 से भी ज़्यादा लोग इसमें मारे गए। बताया जा रहा है कि इजरायली डिफेंस फोर्सेस भी गाजा का लार्ज स्केल इन्वेजन करने की तैयारी में जुटी हुई है। इस लेटेस्ट मिलिट्री एस्केलेशन में इसराइल फिलहाल तो अनप्रिपेयर्ड नजर आ रहा है, लेकिन हम इसराइल के मिलिट्री माइट को अंडरमाइन नहीं कर सकते। इसराइल लीडरशिप के लिए ये अटैक उनके देश के सेल्फ एस्टीम पर अटैक है। वेस्टर्न कमेंटेटर्स तो यहाँ तक कह रहे हैं कि ये अटैक इतना सीरियस है कि इसके बाद इसराइल के लिए और मिडिल ईस्ट के लिए सब कुछ पहले जैसा हो पाना बहुत मुश्किल होगा। इस पूरे घटना को समझने के लिए हमें इस रीजन के ज्योग्राफी और हिस्ट्री को समझना होगा। अगर आप इसराइल के मैप को देखें तो इसमें आपको तीन रीजन्स दिखाई देंगे। सबसे पहला इसराइल, जो कि एक ज्यूइश स्टेट है। दूसरा वेस्ट बैंक, जो इसराइल के वेस्ट में लोकेटेड एक टेरिटरी है। इसे वेस्ट बैंक का नाम जॉर्डन्स द्वारा दिया गया था क्योंकि ये जॉर्डन रिवर के वेस्ट में लोकेटेड है। वेस्ट बैंक फतेह या पैलेस्टीनियन अथॉरिटी द्वारा गवर्न किया जाता है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि वेस्ट बैंक में jews, Muslims और क्रिश्चियंस तीनों रिलीजन्स के एंशिएंट होली साइट्स लोकेटेड हैं। और तीसरा प्लेस है गाजा स्ट्रिप। ये इसराइल के साउथ ईस्टर्न पार्ट में लोकेटेड एक नैरो स्ट्रिप है जो इसराइल और इजिप्ट के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। इसराइल की तरफ इसकी बॉर्डर की लेंथ 50 किलोमीटर है, वही इजिप्ट की तरफ इसकी बॉर्डर की लेंथ बस 11 किलोमीटर ही है। इसराइल और इजिप्ट दोनों कंट्रीज ने गाजा स्ट्रिप के साथ अपने बॉर्डर्स क्लोज कर रखे हैं। गाजा के लोग बाहरी दुनिया से अपना लिंक इलीगल टनल्स के थ्रू रखे हैं जो इजिप्ट में खुलते हैं। अभी इसराइल पर हमास द्वारा जो अग्रेशन किया गया है वो गाजा स्ट्रिप से ही किया गया है। गाजा की पॉपुलेशन 19 लाख के आसपास है और ये दुनिया का one of the most densely populated लेकिन बैकवर्ड एरियाज में से एक है। गाजा स्ट्रिप फिलहाल हमास द्वारा गवर्न किया जा रहा है। पूरी Israel-Palestine Conflict इन्हीं तीन ज्योग्राफी के आसपास घूमती है। इसराइल और पैलेस्टीन के बीच का कॉन्फ्लिक्ट 1948 में शुरू होता है, जब ये पूरा रीजन ब्रिटिश कॉलोनियल पावर के अंडर था। जब ब्रिटिश यहाँ से जाने लगे तो इस्लामिस्ट्स और ज्यूइश के बीच के रिलीजियस डिफरेंसेस को देखते हुए यूनाइटेड नेशन ने रेजोल्यूशन 181 अडॉप्ट किया, जिससे इस डिस्प्यूटेड रीजन्स को दो स्टेट्स मतलब कि इसराइल और पैलेस्टीन, पैलेस्टीन के अंदर हम लोग वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप दोनों को इंक्लूड कर सकते हैं, इन दो जगहों में डिवाइड कर दिया। ज्यूइश तो इस बात पर एग्री हो गए, लेकिन इस्लामिस्ट पॉपुलेशन को ये राजी नहीं था। नतीजन दोनों कम्युनिटीज के बीच टेंशन का माहौल चलता रहा। फिर 1967 में जॉर्डन, इजिप्ट और सीरिया ने 1967 में इसराइल पर अटैक कर दिया, जिसे हम सिक्स डेज़ वॉर्स के नाम से जानते हैं। इस वॉर में इसराइल ने सारे इस्लामिक कंट्रीज़ को हराते हुए पूरे वेस्ट बैंक, गाजा स्ट्रिप और इजिप्ट के सेनाई पेनिनसुला पर कब्जा कर लिया। हालाँकि बाद में इसराइल ने सेनाई पेनिनसुला से तो फुली विथड्रॉ कर लिया, लेकिन इजरायली सिटीजन्स धीरे धीरे वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप में सेटल होने लगे। इन्हें ही न्यूज़ में सेटलर्स कहा जाता है। इसराइल ने भी इन सेटलर्स को धीरे धीरे स्टेट फंड से सपोर्ट करना शुरू किया। आज वेस्ट बैंक में लगभग 70 परसेंट टेरिटरी में इजरायली सेटलमेंट्स बने हुए हैं। फिर नॉर्वे के पहल पर 1990s में इसराइल और पैलेस्टीन के बीच दो इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स हुए, जिसे ऑस्लो एकॉर्ड्स के नाम से जाना जाता है। इन एकॉर्ड्स के तहत इसराइल और पैलेस्टीन ने एक दूसरे के गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज किया और पैलेस्टीनियन अथॉरिटी की स्थापना हुई, जो वेस्ट बैंक और गाजा में लिमिटेड सेल्फ गवर्नेंस एक्सरसाइज कर सकती थी। लेकिन बाद के सालों में पैलेस्टीन का कहना था कि इजरायली सेटलमेंट्स गाजा स्ट्रिप और वेस्ट बैंक दोनों में इजरायली गवर्नमेंट के हेल्प से एक्सपैंड करते गए। लेकिन फिर Israel-Palestine पीस प्रोसेस के तहत 2005 में इजरायली पीएम एरियल शरोन ने गाजा के सारे 21 इजरायली सेटलर्स को गाजा से विथड्रॉ करने का डिसीज़न लिया। हालाँकि बाद में इन्हीं सेटलर्स को वेस्ट बैंक में सेटल किया गया और इससे इसराइल और पैलेस्टीन के बीच टेंशन्स और कॉन्फ्लिक्ट और बढ़ गई। फिर 2006 में गाजा में एक रेडिकल इस्लामिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हमास का राइज हुआ। हमास एक अरबिक वर्ड है जिसका मतलब होता है जील, एंथुसियाज्म। अब पैलेस्टीन में दो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस थी, एक पैलेस्टीन अथॉरिटी या फतेह ग्रुप, तो दूसरी तरफ़ हमास। हमास और फतेह में कंसिडरेबल आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस होने के कारण इन दोनों के बीच कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने लगे और 2007 में एक पर्ज में हमास ग्रुप ने फतेह के कई लीडर्स को मार डाला और बाकियों को गाजा स्ट्रिप से एक्सपेल कर दिया। 2007 के बाद गाजा पर हमास का पॉलिटिकल कंट्रोल हो गया और वेस्ट बैंक को फतेह ग्रुप गवर्न करने लगा। इन दोनों ग्रुप के बीच एक और डिफरेंस ये है कि फतेह की अपनी कोई मिलिट्री या मिलिशिया विंग नहीं है। वही हमास के पास इज़्ज़ुद्दीन अल कसम ब्रिगेड नाम की डेडली मिलिशिया विंग है। हमास के इस मिलिशिया विंग को मेजर इस्लामिस्ट कंट्रीज़ जैसे ईरान, टर्की और कतर आर्म्स, एम्यूनिशन और फंड से सपोर्ट करते हैं। सिर्फ़ यही नहीं, हमास और फतेह ग्रुप में उनके इसराइल को लेकर अप्रोच में भी काफ़ी डिफरेंसेस है। जहाँ फतेह इसराइल के एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट करता है और इसराइल को 1967 से पहले के पोजीशन को मेंटेन करने की मांग करता है, हमास की मांगें इससे कहीं ज़्यादा रेडिकल है। हमास का कहना है कि इसराइल को ना सिर्फ़ 1967 के पहले वाली पोजीशन पर वापस जाना चाहिए, बल्कि उसे पैलेस्टीनियंस को उनके एक्सप्लॉयटेशन के लिए रिपरेशंस भी देना चाहिए। अभी हाल ही में इसराइल और दूसरे अरब कंट्रीज़ एक दूसरे के काफ़ी करीब आए हैं। यूएस द्वारा ली गई इनिशिएटिव में तो सऊदी अरेबिया इसराइल के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस तक बनाने को राज़ी हो गया है, लेकिन यही बात ईरान और इसके सपोर्टेड ग्रुप हमास को पसंद नहीं आया।
उनके हिसाब से इसराइल अरब देशों के साथ संबंध बढ़ाकर अपने लिए पीस इंश्योर करना चाहता है, जो फिलिस्तीन के लोगों के लिए काफ़ी अनफेयर है। इसराइल की बात की जाए तो इसराइल में अभी हाल ही में पॉलिटिकल डिवीजन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इजरायली पीएम नेतन्याहू द्वारा लाया गया जुडिशियल रिफॉर्म बिल से इसराइल के अंदर ही सिविल वॉर जैसी सिचुएशन क्रिएट हो गई है। हमास को लगा कि इसराइल इससे ज़्यादा पॉलिटिकली वीक नहीं हो सकता है और उसने यूएस, इसराइल और सऊदी अरेबिया के बीच चल रही पीस टॉक को ब्रेक डाउन करने के लिए इसराइल पर यह लार्ज स्केल इन्वेजन किया। अभी इसराइल की इमीडिएट प्रायोरिटी तो यही है कि हमास के इन्वेजन को हॉल्ट कर इजरायली सिटीजन्स की जानें बचाई जाए। लेकिन हमास के इस इन्वेजन का मिडिल ईस्ट के फ्यूचर पर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। मिलते हैं आपसे अगले ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस में। तब तक के लिए जय हिंद।